हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे class 11th की political science की जो हमारी सेकंड BOOK है। इस BOOK के most important MCQ question जो होते हैं उसको हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। और ये आपके फाइनल एग्जाम के लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाली वीडियो, तो कृपया इस वीडियो को सही तरीके से देख कर जाना एक से दो बार और इन क्वेश्चन को याद कर लेना, ठीक है, ताकि आपको आपके एग्जाम में फ़ायदा मिले। और चैप्टर वाइज वीडियो देखना चाहते हैं हिस्ट्री के, पॉलिटिकल के, तो ऑलरेडी बनाई हुई है, आप जाके हमारे PLAYLIST में जाके उनको देख सकते हैं, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है कि राजनीति क्या है, ठीक है। पॉलिटिक्स जो होती है हमारी पॉलिटिक्स होती है वो क्या होती है, क्या मतलब है इसका। तो ऑप्शन में है ये शासन करने की कला है, सरकार के क्रियाकलापों को ठीक से चलाने की हमको सीख देती है, प्रशासनिक संचालन के विषय को का हल देती है, या फिर उपरोक्त सभी, ठीक है। ऑप्शन को ध्यान से देखिए, इसमें सभी सही है, तो अपना आंसर क्या हो जाएगा, उपरोक्त सभी। <clears throat> अगला क्वेश्चन है कि राजनीतिक सिद्धांत का मुख्य विषय क्या है। राजनीतिक सिद्धांत जो है चैप्टर में मैंने आपको बताया था, उसमें कौन-कौन सी चीज़ें आती हैं। ऑप्शन है सरकार व नागरिक, नागरिक व मतदाता, राज्य व सरकार, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो देखिए इसमें हम राज्य और सरकार जो है यही इसका मुख्य सिद्धांत होता है, ठीक है। इसमें राज्य और सरकार के बारे में ही, अ, पढ़ा जाता है, समझा जाता है। अगला क्वेश्चन है कि व्यवहार परक राजनीतिक सिद्धांत किस शताब्दी की उपज है। ऑप्शन है 18वीं शताब्दी, 20वीं शताब्दी, 16वीं या फिर 21वीं शताब्दी। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका 20वीं शताब्दी। अगला क्वेश्चन है कि रिपब्लिक पुस्तक किसने लिखी है। अरस्तु, देखिए यहाँ पे टाइपिंग की मिस्टेक है। ऑप्शन ए हमारा अरस्तु ने लिखी है, या महात्मा गांधी ने लिखी है, या अंबेडकर जी ने लिखी है, या प्लेटो जी ने लिखी है, ठीक है। किसने लिखी है, तो ध्यान से आप ऑप्शन को देखिए, इसका सही आंसर हो जाएगा प्लेटो ने। अगला क्वेश्चन है कि थ्योरी शब्द जो है इसका उद्भव थ्योरिया शब्द से हुआ है, ठीक है। ये किस भाषा का शब्द है? तो ये जो थ्योरिया शब्द है ना, ये यूनानी भाषा से रिलेटेड है, ठीक है, यूनानी भाषा का शब्द है। मनुष्य जो है वो अद्वितीय है, क्योंकि वे अद्वितीय का मतलब क्या होता है कि हर व्यक्ति जो होता है उसके अंदर कुछ ना कुछ विशेष, अ, टैलेंट होता है, ठीक है, वो अपने आप में अद्वितीय होता है। तो वो क्यों है, इसके लिए ऑप्शन आपको दे रखा है कि राजनीति में भाग लेते हैं, वे आपस में लड़ते हैं, उनके पास एक, अ, दूसरे से संवाद करने के लिए विवेक और भाषा होती है, या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। अब आप ध्यान से अगर आप सभी ऑप्शन को देखोगे तो आपको सीधा पता लग जाएगा कि इसका सी ऑप्शन जो है वो करेक्ट है, क्योंकि मनुष्य जो होता है वो एक दूसरे से संवाद कर सकता है, उसके पास एक भाषा होती है, ठीक है, उसके, उसके पास अपना दिमाग यानी अपना विवेक होता है। राजनीति क्या है, निम्न में से सही को आपको बताना है कि इनमें से कौन सा सही है। राजनीति शासन करने की कला है, राजनीति प्रशासन संचालन और विवादों का हल प्रस्तुत करती है, राजनीति जन कल्याण से संबंधित है, तो आंसर अपना हो जाएगा सभी।
नेक्स्ट है कि किसी व्यक्ति, अब ये कथन और कारण वाले क्वेश्चन है, इसमें कथन दिया होता है, कारण दिया होता है, ठीक है, तो दोनों को ध्यान से पढ़ना होता है, उसके बाद हमें आंसर करना होता है। तो क्वेश्चन है कि किसी व्यक्ति की स्वतंत्रता और गरिमा की सुरक्षा के लिए अधिकार जो है वो ज़रूरी होता है। बिल्कुल सही है, कोई भी व्यक्ति अगर स्वतंत्र तभी माना जाएगा, ठीक है, जब उसको अधिकार मिले होंगे। अब इसके दूसरे स्टेटमेंट है कारण, इसमें बताया गया है कि भारतीय संविधान नागरिकों को अधिकार प्रदान करता है, हमारा संविधान जो है नागरिकों को अधिकार प्रदान करता है। अब ऑप्शन को ध्यान से देखिए, कथन गलत है, कारण सही है, नहीं, कथन और कारण दोनों सही है। कथन जो है वो कथन की सही व्याख्या भी कर रहा है, कारण जो है वो कथन की सही व्याख्या कर रहा है, कथन सही, कारण गलत, उपरोक्त सही, सभी सही है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका बी, ठीक है, इसका बी आंसर है कि कथन और कारण दोनों सही है और ये कहीं ना कहीं इसको एक्सप्लेन भी कर रहा है। अगला क्वेश्चन है कि लिबर्टी शब्द जो है, लिबर्टी, इसकी जो उत्पत्ति है वो किस भाषा के शब्द से मानी जाती है? ध्यान से देखिए, स्पेनिश, ग्रीस, लैटिन या फ्रेंच। तो इसको लैटिन भाषा से संबंधित माना जाता है, ठीक है। अगला है कि नकारात्मक स्वतंत्रता का क्या अर्थ होता है? तो ऑप्शन है प्रतिबंधों के साथ स्वतंत्रता या प्रतिबंधों का अभाव या प्रतिबंधों की अधिकता, यानी बहुत ज़्यादा प्रतिबंध होना, या फिर उपरोक्त सभी। तो इसका मतलब होता है प्रतिबंधों का अभाव। अगर प्रतिबंध किसी प्रकार के नहीं होंगे, किसी भी प्रकार के प्रतिबंध नहीं होंगे, तो हम उसे नकारात्मक स्वतंत्रता की कैटेगरी में रखा जाता है। अगला है कि सकारात्मक स्वतंत्रता से आप क्या समझते हैं? प्रतिबंधों के साथ स्वतंत्रता या परिस्थिति के अनुसार प्रतिबंध, राजनीतिक स्वतंत्रता पर प्रतिबंध या आर्थिक और सांस्कृतिक स्वतंत्रता पर रोक। तो इसमें क्या हो जाएगा? प्रतिबंधों के साथ स्वतंत्रता, यानी कि स्वतंत्रता तो मिलेगी व्यक्ति को, लेकिन कुछ प्रतिबंध भी होंगे, यानी कि पूर्ण स्वतंत्रता यहाँ पे नहीं रहती कि व्यक्ति कुछ भी कर सकता है, उसको कुछ दायरे में रहकर ही कुछ भी कार्य करना होता है, ठीक है। इसे हम बोलते हैं सकारात्मक। लिबर, ठीक है, लिबर शब्द जो है इसका क्या अर्थ होता है? ऑप्शन में है वैश्विक स्वतंत्रता, आर्थिक स्वतंत्रता, राजनीतिक स्वतंत्रता या पूर्ण स्वतंत्रता। तो इसका सही आंसर हो जाएगा पूर्ण स्वतंत्रता, ठीक है। नेक्स्ट है कि स्वतंत्रता के दो आयाम कौन से हैं? तो आप सभी जानते हैं सकारात्मक और नकारात्मक, ठीक है, तो आपका सही आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट है कि स्वतंत्रता यानी कि जो लिबर्टी है इसका मतलब क्या होता है? स्वतंत्रता की अवस्था, निर्णय लेने की शक्ति, किसी से स्वतंत्र या फिर उपरोक्त सभी। तो इसका आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी, यानी कि स्वतंत्रता की एक अवस्था होती है, इसमें व्यक्ति अपने अनुसार अपने निर्णय ले सकता है, उसके पास शक्ति होती है निर्णय लेने की और वो हमेशा स्वतंत्र रहता है, ठीक है, और उपरोक्त सभी यानी सारे ही सही है इसमें। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित का मिलान करना है। तो देखिए आंसर मैंने नीचे पहले से ही दे रखे हैं, आप यहाँ से देख सकते हैं कि जैसे नेल्सन मंडेला है, इन्होंने क्या लिखा था? इन्होंने लिखा था लॉन्ग वॉक टू फ्रीडम, क्योंकि 28 साल से ज़्यादा ये जेल में रहे थे और फिर वहाँ पे इन इनकी ज़िंदगी कैसे बीती थी उसके बारे में है सब कुछ। अगला है आंग सान सू की जो है, इन्होंने फ्रीडम फॉर फियर लिखी है। गांधी जी की बात करें तो आ, हिंदू स्वराज हो जाएगा, ठीक है। अगर मिल की बात करें तो ये ऑन लिबर्टी हो जाएगा। और ओबन ब्रैनन की बात करें तो ये रामायण रिटोल्ड हो जाएगा। नेक्स्ट है कि हानि के सिद्धांत का संबंध किससे है? ध्यान से ऑप्शन को देखो तो जो मिल है ना, मिल, इनसे रिलेटेड है हानि का सिद्धांत। और ये ज़्यादातर आपके लॉन्ग क्वेश्चन में पूछा जाता है हानि सिद्धांत क्या है। चैप्टर की वीडियो देखिए, मैंने वहाँ पे आपको कराया हुआ है। अगला क्वेश्चन है कि कानून के समक्ष समानता भारत के राष्ट्रपति पर लागू नहीं होती। भारत के राष्ट्रपति को संविधान के तहत विशेष शक्तियाँ और विशेष अधिकार प्राप्त है। तो इसका आंसर हो जाएगा कथन और कारण दोनों सही है। कारण कथन की सही तरीके से व्याख्या भी कर रहा है। समानता के तीन प्रमुख आयाम हैं, राजनीतिक समानता, आर्थिक समानता और सामाजिक समानता। ये तीनों ही सही है। पुरुष स्त्री से शक्तिशाली है, ये किसका उदाहरण है? ये सामाजिक असमानता कहेंगे या अवसर के असम, इसको समानता कहेंगे या शैक्षिक असमानता कहेंगे या आर्थिक? तो इसको हम कहीं ना कहीं सामाजिक असमानता कहेंगे, ठीक है। यानी कि समाज में कुछ असमानता का क्राइटेरिया बना हुआ है, उसमें ऐसा माना जाता है पितृसत्तात्मक हमारा समाज है, पितृसत्ता यहाँ पे मानी जाती है, पुरुष को हमेशा अधिक महत्व दिया जाता है। वही चीज़ आपको इस, इस स्टेटमेंट में दिखाई दे रही होगी। धर्म, जन्म, भाषा, जाति आदि के आधार पर किसी भी प्रकार का भेदभाव ना होना कहलाता है, इसको हम क्या कहेंगे? नैतिक समानता, राजनीतिक समानता, सामाजिक समानता या इनमें से कोई नहीं? तो ये सामाजिक समानता है। अगर समाज में, मान लीजिए समाज में रहने वाले व्यक्तियों के साथ धर्म के आधार पे, जन्म के आधार पे, भाषा के आधार पे, जाति के आधार पे कोई भी भेदभाव नहीं होता तो उसको हम सामाजिक समानता मानते हैं। न्यूनतम आवश्यकताओं की पूर्ति से अभिप्राय है, जो न्यूनतम आवश्यकता है उसकी पूर्ति से क्या अभिप्राय है? सामाजिक समानता, आर्थिक समानता, प्राकृतिक समानता या सांस्कृतिक? तो यह आर्थिक हो जाएगा। समानता भारतीय संविधान के किन अनुच्छेदों में वर्णित है? तो आपको 14 से 18 मौलिक अधिकार वाला आप देखोगे ना, उसमें आपको जो 14 से 18 है इसमें आपको समानता के बारे में पता लगेगा। भारत सरकार ने विकलांगता अधिनियम जो है वो कौन से वर्ष में पास किया था? तो उन्नीस सौ पंचानवे में, 1995, ठीक है। नेक्स्ट है आपका कि सम, समस्या समाज को बराबर की अहमियत मिले और प्रतिभा के विकास के लिए समान अवसर मिलने की स्थिति को क्या कहते हैं? देखिए यहाँ पे टाइपिंग की मिस्टेक है। अब यहाँ से पढ़ते हैं, समाज को अगर बराबर की अहमियत मिले और प्रतिभा के विकास के लिए सबको समान अवसर मिले तो ऐसे समाज को हम क्या कहेंगे कि समाज में कौन सी स्थिति है? तो हम कहेंगे न्याय की स्थिति, यानी कि सबको न्याय मिल रहा है। अगला क्वेश्चन है कि प्राचीन भारतीय समाज में न्याय के साथ किसको जोड़कर देखा जाता था? तो प्राचीन भारतीय समाज की बात चल रही है यहाँ पे, तो यहाँ पे धर्म को न्याय के साथ जोड़ के दिया जा, देखा जाता था, ठीक है। आपने सुना होगा ना कि पिता का धर्म क्या है कि अपने पुत्र की, अपने परिवार की रक्षा करे या परिवार के लिए का पालन पोषण करे, ठीक है। भाई का धर्म क्या है, बहन का धर्म क्या है, राजा का धर्म क्या है, ठीक है। कहीं ना कहीं इसको हम किससे, न्याय से, कर्तव्य से जोड़कर देखते थे। नेक्स्ट है कि प्राचीन भारतीय समाज में न्यायोचित सामाजिक व्यवस्था कायम रखना किसका प्राथमिक कर्तव्य माना जाता था? तो ये राजा का प्राथमिक पहला कर्तव्य होता था कि वो सामाजिक व्यवस्था को बनाए रखे और सभी के साथ क्या हो, वहाँ पे एक अच्छा व्यवहार हो।
गलत करने वालों को दंडित दंडित और भले लोगों को पुरस्कृत कर राजा को न्याय कायम रखना चाहिए, ये किसका कथन है, किसने कहा है ये? तो ये कन्फ्यूशियस का कथन है। द रिपब्लिक जो पुस्तक है उसके लेखक जो थे वो कौन थे? प्लेटो। निम्न में से कौन सुकरात का शिष्य था? तो ग्लाउन कौन हो जाएगा, ठीक है ये। और प्लेटो का संबंध डैश से है, किससे है? यूनान से रिलेटेड है। तो प्लेटो हो गया, अरस्तु हो गए, ये पूछा जा सकता है, ठीक है आपसे, तो यूनान आपको याद रखना है। भारत में सामाजिक न्याय स्थापित करने के लिए शैक्षिक संस्थाओं में या सरकारी नौकरी में सीट आरक्षण का प्रस्ताव किस आयोग ने दिया है? ठीक है, ध्यान से देखिए। तो जो मंडल आयोग था ना हमारा, इसने कहीं ना कहीं आरक्षण की बात करी थी। ओबीसी जो है उसको सरकारी नौकरी में सत्ताईस प्रतिशत का आरक्षण की मांग करी थी। सुकरात कौन था? तो सुकरात एक दार्शनिक था, यानी एक फिलोसफर था। इन्होंने अपनी फिलोसफी दी, अपने दर्शन दिया है और कई सारी किताबें वगैरह लिखी है, ठीक है। नेक्स्ट है कि न्यायपूर्ण समाज वह है जिसमें परस्पर सम्मान की बढ़ती हुई भावनाओं और अपमान की घटती हुई भावना मिलकर एक करुणा से भरे समाज का निर्माण करती है। यह कथन किसका है? ऑप्शन ध्यान से देखिए, तो ये अंबेडकर जी का कथन है। नेक्स्ट है कि न्याय जो शब्द है उसकी उत्पत्ति किस भाषा से हुई? तो न्याय शब्द की उत्पत्ति जो है कहीं ना कहीं आप देखोगे तो ये लैटिन भाषा से रिलेटेड हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है कि न्याय वह गुण है जो अन्य गुणों के मध्य सामंजस्य स्थापित करता है, ठीक है। न्याय की ये परिभाषा किसकी है? तो ये प्लेटो जी की परिभाषा है। नेक्स्ट है कि जॉन रॉल्स ने वितरणात्मक न्याय के सिद्धांत का वर्णन अपनी किस पुस्तक में किया था? तो द थ्योरी ऑफ जस्टिस में इसका वर्णन मिलता है। अधिकार मूल रूप से क्या है? आ, क्या है आपको ये बताना। अधिकार मूल रूप से एक ऐसा डैश है जिसके औचित्य सिद्ध होते हैं, उसको दावा कहा जाता है। सत्रहवीं अठारहवीं शताब्दी में राजनीतिक सिद्धांतकारों का तर्क देते थे कि हमारे लिए अधिकार डैश प्रदत्त है, तो वो अधिकार को प्रकृति यानी प्रकृति के द्वारा, ईश्वर के द्वारा प्रदत्त मानते थे, यानी प्रकृति और ईश्वर के द्वारा ये दिया गया है। हाल के वर्षों में प्राकृतिक अधिकार शब्द से ज़्यादा का प्रयोग हो रहा है, ठीक है। अधिकार शब्द, तो इसमें मानव अधिकार शब्द का काफ़ी इस्तेमाल होता है। 10 दिसंबर को संयुक्त राष्ट्र संघ की सामान्य महासभा ने मानव अधिकारों की सार्वभौमिक घोषणा को स्वीकार और लागू किया था। तो ये कब की बात है? ये 1948 की बात है। आधुनिक काल में प्राकृतिक अधिकार हैं। आज के समय में अगर हम प्राकृतिक अधिकार देखें तो क्या है? ये स्वीकार्य हैं, अस्वीकार्य हैं, कानूनी है या उपरोक्त में से कोई नहीं है? तो आज के समय में ये अस्वीकार्य हैं। और हमें सृजनात्मकता और मौलिक होने का अधिकार कौन देता है? सृजनात्मक हमें क्रिएटिव होने का, मौलिक मतलब एक तरह से नया, होने का अधिकार कौन देता है? समानता का अधिकार, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, अभिव्यक्ति का अधिकार या शोषण के विरुद्ध अधिकार? इसका सही आंसर हो जाएगा अभिव्यक्ति का अधिकार। हम, हमें क्या है, समाज में अपने विचारों को अभिव्यक्त करने की आज़ादी है और ये हमको एक अधिकार मिला हुआ है, हमारे मौलिक अधिकार है। इसके द्वारा हम अपनी क्रिएटिविटी को, अपने विचारों को, ठीक है, दूसरों के सामने रख सकते हैं। सत्रहवीं अठारहवीं शताब्दी में राजनीतिक सिद्धांतकार जो थे उन्होंने मनुष्य के कौन से अधिकारों को चिन्हित किया था? तो उन्होंने इन सभी अधिकारों को, क्योंकि इसमें जीवन का अधिकार भी महत्वपूर्ण था, स्वतंत्रता का अधिकार भी था और संपत्ति का अधिकार भी था, तो तीनों अधिकारों को महत्वपूर्ण माना था। अपनी मातृभाषा में प्राथमिक शिक्षा पाने का अधिकार अधिकारों की किस श्रेणी में आता है? ऑप्शन है स्वतंत्रता का अधिकार, समानता का अधिकार, शोषण के विरुद्ध अधिकार या शिक्षा और संस्कृति का अधिकार। तो देखिए मातृभाषा में शिक्षा की बात चल रही है ना, तो ये शिक्षा और संस्कृति का अधिकार हो जाएगा, ऑप्शन डी। नेक्स्ट है कि हमें दूसरों के साथ वैसा ही आचरण करना चाहिए जैसा हम अपने लिए दूसरों से अपेक्षा करते हैं। तो ये जो नैतिक अवधारणा है इसके दार्शनिक कौन है? तो ये कांट की विचारधारा से है, ठीक है। नेक्स्ट है कि प्राकृतिक अधिकार का समर्थन जो है वो क्या है? तो लॉक ने इसका समर्थन किया था, ठीक है, जॉन लॉक इंपॉर्टेंट है, आ सकता है पेपर में। इसके बाद है कि अधिकार उन सामाजिक व्यवस्थाओं का नाम है जिसके बिना कोई व्यक्ति पूर्ण रूप से विकास नहीं कर सकता। ये कथन किसका है? तो ये लॉस्की के द्वारा दिया गया है। नागरिकता की माध्यमिक चुनौतियां हैं, ठीक है, तो उपरोक्त सभी हो जाएगी, गरीबी, क्षेत्रवाद, अशिक्षा। यूरोप में समान नागरिकता पाने के लिए पहली क्रांति कब हुई थी? ये सत्रह सौ नवासी में हुई थी। और दक्षिण अफ्रीका में समान नागरिकता पाने के लिए अफ्रीका की जनता को जिसके खिलाफ लंबा संघर्ष करना पड़ा था, वो किसके खिलाफ? क्योंकि यहाँ पे क्या था कि जो गोरे थे ना, जो अंग्रेज वगैरह थे, ये जो वहाँ के दूसरे लोग थे, काले लोग, उनके साथ भेदभाव करते थे। तो अफ्रीका में जो सत्तारूढ़ गोरे, यानी कि जो अंग्रेजों का शासन था, ये जो व्यवहार कर रहे थे दूसरे अल्पसंख्यकों के साथ, ये इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि सत्रहवीं शताब्दी तक यूरोप के गोरे लोगों ने दक्षिण अफ्रीका के लोगों पर अपना शासन कायम रखा, ठीक है। तो यहाँ पे मेनली आपसे ये पूछ रहे हैं कि सत्रहवीं शताब्दी से लेकर डैश शताब्दी तक यूरोप में अंग्रेजों ने शासन किया था, तो सत्रहवीं से लेकर बीसवीं शताब्दी तक इनका शासन रहा है। अंग्रेज समाजशास्त्री टी एच मार्शल जो थे, इन्होंने नागरिकता और सामाजिक वर्ग पुस्तक लिखी थी। तो ये कौन से वर्ष में लिखी थी? 1950 में। राष्ट्रीय पहचान को व्यक्त किया जा सकता है सभी, क्योंकि राष्ट्रीय गान भी है, राष्ट्रीय जो हमारा ध्वज होता है वो भी है, और हमारी जो राष्ट्र की भाषा है ये भी है, तो ये सभी राष्ट्रीय पहचान को व्यक्त करती है, तो उपरोक्त सभी आंसर हो जाएगा, ठीक है। समाजशास्त्री हैं टी एच मार्शल, इन्होंने नागरिकता में कौन से तीन प्रकार के अधिकारों को जरूरी माना है? तो सही आंसर है इसका नागरिक अधिकार, ठीक है, राजनीतिक अधिकार और सामाजिक अधिकार। नागरिकता से संबंधित प्रावधानों का उल्लेख जो है वो भारतीय संविधान के किस भाग में है? तो ये भाग दो में है। किसी एक देश के नागरिक दूसरे देश में बिना नागरिकता प्राप्त किए रहते हैं तो उन्हें क्या कहा जाता है? तो वो वहाँ पे एक तरह से शरणार्थी के रूप में रहते हैं। प्रवासी एवं राज्यविहीन लोगों की समस्या का निपटारा आसान हो सकता है। कैसे आसान हो सकता है? अगर हम उसको विश्व नागरिकता दे दें तो।
भारतीय संविधान के कौन से अनुच्छेद द्वारा धार्मिक स्वतंत्रता भारतीय नागरिकों को प्रदान की गई है? तो धार्मिक स्वतंत्रता आपको आर्टिकल 25 और 28 में देखने को मिलती है, 25 से लेकर 28 तक। कौन से राष्ट्रवाद में, कौन सा राष्ट्रवाद में शामिल नहीं है निम्न में से? तो सामान्य जो धर्म होता है वो राष्ट्रवाद में शामिल नहीं है। देखिए हमारा इतिहास, हमारी भूमि, क्षेत्र, हमारी जो धारणा है, ये सभी राष्ट्रवाद में शामिल होती है, लेकिन जो सामान्य धर्म होता है ये नहीं शामिल होता। निम्नलिखित में से किस संधि ने नए राज्यों का गठन किया? तो वर्साय की संधि जो थी इसके द्वारा नए राज्यों का गठन हुआ था। किसने कहा कि राष्ट्रवाद हमारा अंतिम गंतव्य नहीं हो सकता? तो ये रविंद्रनाथ ठाकुर जी जो हैं इन्होंने कहा था। नेशन, ठीक है, राष्ट्र, नेशन शब्द जो है वो किस भाषा से लिया गया है? तो लैटिन भाषा का शब्द है। राष्ट्रवाद के विकास में बाधक कौन सा है? कौन सी चीज़ है जो राष्ट्रवाद के विकास में कहीं ना कहीं रोड़ा अटकाती है? तो ध्यान से देखिए एक बार, सांप्रदायिकता हो जाएगा। कहीं ना कहीं सांप्रदायिकता की वजह से राष्ट्रवाद सही से नहीं पनप पाता, ठीक है, क्योंकि सांप्रदायिकता होती है तो विभिन्न धर्मों के बीच में एक विद्वेष की भावना रहती है। अगला क्वेश्चन है कि वर्तमान समय में राष्ट्रवाद की अवधारणा अधिक महत्वपूर्ण नहीं है, पूरी दुनिया एक वैश्विक गाँव की ओर बढ़ रहा है। तो देखिए ए और आर यानी ये जो अभिकथन और रीज़न जो है दे रखा है कारण, ये दोनों ही सही है यहाँ पे, और ये कहीं ना कहीं इसकी व्याख्या भी कर रहा है क्योंकि ग्लोबलाइजेशन का टाइम है, वैश्वीकरण का टाइम है। आज के समय में कहीं ना कहीं वैश्विक गाँव बन चुकी है पूरी दुनिया। धर्मनिरपेक्ष पंथ निरपेक्ष राज्य जो है इससे क्या मतलब होता है, ठीक है, तो इसका सही आंसर देखिए, जो किसी धर्म पर आधारित ना हो, जो किसी एक धर्म पर आधारित हो, जो बहुसंख्यक नागरिकों के धर्म पर आधारित हो, या इनमें से कोई नहीं। तो आंसर ऐसा हो जाएगा कि ऐसा राज्य जो किसी भी धर्म पर आधारित नहीं होता, ठीक है, जहाँ पे सभी धर्मों को बराबर माना जाता है, समान माना जाता है, तो उसे धर्मनिरपेक्ष कहा जाता है। भारत के, के संविधान में धर्मनिरपेक्ष शब्द जो है वो किस संवैधानिक संशोधन द्वारा जोड़ा गया था? तो यह बयालीसवां जो संशोधन था इसके द्वारा जोड़ा गया था। धर्मनिरपेक्ष राज्य की विशेषता है, क्या विशेषता है? कि राज्य का कोई धर्म नहीं होता, धार्मिक स्वतंत्रता, सभी धर्मों में समानता, या उपरोक्त सभी। तो इसका आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। धर्मनिरपेक्षता में क्या होता है? राज्य का कोई धर्म नहीं होता, सभी को धार्मिक स्वतंत्रता होती है, सभी धर्मों में समानता होती है, सभी का यहाँ पे सम्मान किया जाता है, सभी को बराबर माना जाता है। नेक्स्ट है कि आज़ाद भारत में सभी धर्मों को राज्य द्वारा समान संरक्षण है, ये किसका कथन है? तो ये नेहरू जी का कथन है। नेक्स्ट है कि निम्न में से क्या भारतीय धर्मनिरपेक्षता की आलोचना का एक कारण है? तो देखिए क्या है कि अल्पसंख्यकों के अधिकारों की पैरवी करती है, कहीं ना कहीं ये एक आलोचना का कारण है। धर्मनिरपेक्षता के मार्ग में बाधा क्या है? तो ये सभी, क्योंकि अराजक जो तत्व हैं ये भी कहीं ना कहीं बाधा है, सांप्रदायिक लोग जो हैं ये भी बाधा है, और धार्मिक विद्वेष मतलब अपने धर्म को अच्छा मानना, दूसरे धर्म को बेकार मानना, ये जो विद्वेष की भावना है ये यानी कि सभी हो जाएगा इसमें सही। तो यहाँ पे जो है अपनी सेकंड बुक के जो MCQ most important question थे वो सारे मैंने आपको बता दिए हैं। इन क्वेश्चनों को आप कृपया याद जरूर कर लेना ताकि पेपर में अगर आते हैं तो आप आराम से कर पाओ।